जेट जीतो, टाबरों की तरह जित पकड़के बैट गए है कोई तो समझाओ इन्हे, भाबू, आप क्यों चुब बैठी कुछ तो कहो ए बाबू, तू कुछ बोलती क्यों तो, अरे समझा ना भाईया को, चुझे जित पके बैट गए है समझने का नाम ही नहीं रहे एसा करेंगे तो जो कुछ कमाया, जो कुछ बचाया, सब गवा देंगे भाईया विख्रम भीया, कल का आप मान सहे नहीं पाया ना, तो बहकी-बहकी बाते कर रहे है अबो, समझाना भी है अबो, बोल थोड़ा धहरे रखे, किसी बाते कर रहे है, उडल खोलेंगे बताओ जे जी बुरा को नहीं मानना, जो अपना होवे है ना, उसी को समझाना पड़े है अब चाहिए छोटा हो की बड़ा हो, जिद्धा हर किसी की पूरी थोड़ा ना हो सके है, है ना बाबो आ गई सुरज, मारा सारा कहना, मारी बेहिंकरी पासपूक, सब कुछ था रहा है जे सारी चीचा, थारे से कीमती ना है छोड़े, ठाकुर्ची को नाम ले करके न, सुरू कर, आज तक तुने, इस घर के हर इंसान की चरूरेते पूरी के है, आज तुने पहली बार अपने लिए कुछ सोचा है, मारा असिर्वात हमेसा थारे साथ चुड़ा, सुरू कर, ले, और हाँ, इस घर के बच्चे बच्चों का सुपना पुरा किया इसने, और आज जो तुम लोग हो ना, तुम लोगों के पास जो कुछ भी है, उसकी नीव मारे सूरज ने रखी है, जब भी इस घर के कोई भी इंसान ने मदद मांगी है तो सिर्फ मदद की है, सलाम अशोरा ना दिया तुम सब ने, और हाम होई, तू कहीं हमोड़ी, थारी पड़ाई का और जे बड़े-बड़े कोरस लिया न तुने, सब कुछ इसने कराए, लेप्टोप की जरुरत पड़ी, तो एक सापना निकाला मारा जो, हजिर करना, और विक्राप, तू भूल गया, जब थारे को धंदे में पीसा की मदा की जरुरत पड़ी थी, मारे चरे सूरज नहीं मदा गी थी, एगैज, संध्या भी, संध्याभी नी ने, EPES बने का सपना देखा, उसका सपना भी और सूरज नहीं पूरादे लिटा, और एम लेपीन नी का पारलर खुलवा कर दिया, हाच जिंदगी में पहली बार, का बाने पहर मारे छोरे ने कोई सबना देखा। रही किसी से कोई मदद ना माँगी। बहर भी सारे के सारे पंच बन करके सुनानी सुनके। पर अरे कम से कम इसकी सपलता की कामना तो कर सबो Aa स्वार्थ में इतना भी नहोरा तुम लोगों से। किसी की जरूरत नहीं ने चलो तू पीछे मुड़कर ना तू तो बस आगे बढ़ता चलो कि थारी बाबो ना हमेंसा थारे साथ पड़ी तुम बढ़ बाबो कि मैं मैं जानू कि वह हमेशा बेडाल बनके खड़े रही है आज मेरे सामने हैं मेरे साथ है करिए कि यानि पाबो घुर्ब अब तुम माना है कि तू दादी है बाबा बाबा सा दादा है कि यसले इन पर वहार अदिकान और पर पच्यों का अदिखा रहे कि मैं इन चाहता कि मैं आपने सपने कि लिए किसी को तक्रिफ ये सबना ये होटल कोलने का दनता ये मेरा खुद का है इसको मैं खुद अपनी सोच पे अपने तम पे खोलना चाहता हूँ करतिया करूँगा उसे से सीखूँगा बस था राशिर को चाहिए बाबो और कुछ निशेहे मज़े ये ले लग लग इसको कि सुद्ध जी आपके सपने में हम सब आपके साथ हैं एक दिन आपने इस सपना अपनी आखों में बसाया था अज आपका ये सपना अपनी आखों अपने दिन में समा रहा है कि बहुत जन्द मेरे पती सूरा जी ना होटल को देंगे मुझे आप पर आज भी गर्व है और कल भी होगए अब गोड़ो भाईया रेड दो ना रेड गव क्या करेगा बेट ये ले और इंज ले अरे कलर भी अच्छा है और इसके नाम से स्पूट भी आता है काने की जीर ये ले तुना डबल टपलियां खाओ अब दे उसे रह दे गोलु भाईया मुझे रेड जाए क्योंकि रेड कलर मेरे पापा तर बेस्ट का फेरेड कलर है गोलु तुझा के ताई जी कुबल क्यों जली से यापे ताउ जी को लिए जली से यापे ताउ जली मैं ले आई हो सूरजी को चुपाओ आई ना देखे बच्चे कितने बजार कर रहे आपका क्या कर रहें आप लोग चलो ना आई यह क्या मजारत है कहां लेकर जा रहे हैं पुझे आई यह कुदा इडिया वेट पापा पापा कुछे मैं यह यह पापा मैं आपको एक बहुत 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 अच्छा सप्राइज देने जा रहा हूं अच्छा तो जल्दी कर ना बेटा थारे सर्प्राइज के लिए ना मेरे पास सबर नहीं है चल्दी कर चल्दी कर मैं तीन तक गिनूंगा तीन बोलते ही हुर से उपन कर देना वान टू थ्री क्यासे लगा मेरे सप्राइज श्री वड़ेस होटल आपने होटल का सपना देखाना पापा मैंने आपके सपने को ड्रॉ किया और रंग भी भर दिये पापा अपना होटल बिल्कुल ऐसा ही होगा ना आपके दोस्को तस्वीर देखे मारे मन में एक अंजान सा डर बैट गया है आज की खुसी कल कहीं तूट न जाये अगर सुरज का सपना पुरा ना हुआ तो ना जीना मारे सुरज ने हमेशा हर परिक्सा में पास होकर दिखाया है हर जिम्मेदारी निभाई है हाथ जीवन में पहली बार अपने बारे में सुचा है कोसिस तो करंदे हो अगर पास हो गया तो बहुत अच्छी बात है और अगर ठाक जेकी किरपा ना हुई तो कि लोट कर अपनी मिठाय की दुगान पर बापे साथ जावेगो आज याज है ना बेटा क्या तारीक है आज 26 है ये देखो ये ये मंगल सुत्र ये ये शादी की सारी तयारियां हो चुकी है आपकी मम्मी अज शादी कर रही है लेकिन दुफ तो इस बात का है कि आपकी मम्मा ने अपको पहले लगाना तो दूर आपको बताना भी ठीक नहीं समझा अज आपकी मम्मा के लिए वो वो आदमी इपॉर्टन दोग है जिसकी वैज़े से वे खर चोड़ के जाना मैं जस्ट अभी घर से लिए ये बबाब मैं ताइम पर खोट जाओंगी तुम बस मेरे आने से पहले वहां पर सारी तेयारी करके रखना हाँ बाबा अज मेरे लिए भी बहुत खास देने चलो अब तुम फोन रहा को मेको वहां जल्दी से आने दो ये सब तो सही है अरी बटा मैं चलती हूँ अपना ख्यार रखना और हाँ दिन बर सिट किताबल में मत लगी रहना खाना भी टाइम पर खा लेना मैं चलती हूँ दिखा बटा दिखा अपनी ममा को अज कितनी स्वारती हो गई है ना पड़ा कदम उठारी है लेकिन अपनी पिरी बच्ची के परे में नी सोचा उसने मैं मानता हूँ बटा मैं एक बुरा इंसान था प्रिये आपकी ममा ने मुझे मुझे कुछ भी बताना ठीक नी समझा लेकिन एमली तो एक अच्छी मा थी ना उससे तो आपको सब कुछ बताना चाहिए था हम देखो आच अज जारी एक घर छोड़के बिना कुछ पता है ले बेटा आप आप जाओ और अपनी ममा को रोख लो जाके बात करो परना परना हमेशा हमेशा के लिए वह आपको छोड़के चले जाएगे जाओ बटा जाके बात कर लो अब मसा है जब परी एमली से बढ़ेगी और जो आग मैंने परी के दिल में लगाई है उस आग में मा बेटी का रिष्टा चलके हमेशा के लिए रापजागे ममा रुको ममा आप ऐसे नहीं जा सकते क्या हो पेटा कोई प्रोब्लम होई है क्या ममा आप अपना खयाल रखना और मेरे तरह से आपको टेंशन लेने की कोई ज़रुद नहीं अब आपके बेटी बढ़ी हो चाहिए और समिज़डार भी नकाम खुद कर लें लवियो ममा लवियो ममा लवियो तू मेरा बिटा आपको पता है ना ममा आपसे बहुत प्यार करती है और मैं बहुत जल्दी वापस आजाओंगी और तब तक आप बढ़ाई अच्छे से करोगे और साथ ही साथ खाना भी टाइम पर खाओंगे प्रॉमिस प्रॉमिस जो जो मैं जो ध्यान रखने अपना था यह है मेरे ओपर यह आज अप्र रखनाने के बाड़ी और गले लगह तो यह उसके यह सुखुट मान्बर की जूटे आर म the Michean आपको क्या लगा, आप मुझे मेरी मॉम के खिलाफ बढ़काएंगे और मैं उनसे गुस्सा होके लड़ाई करूंगी मैं एमिली ने कुछ पोला किया मेरी मॉम से इस बारे में कोई बात नहीं हुए ममा और मेरा इतना मजबूत रिष्टा है या मैं एक दूसरे को भरोसा दलाने की जरुरत नहीं हुँए हम एक दूसरे को समझते हैं बहुत प्यार और बहुत रिस्पेक्ट भी करते हैं पहले तो मैने सूचा था कि आपस इतना ही बुरे इंसान हैं लेकिन अब पता चला आप इतने नहीं, बहुत बुरे इंसान हैं आप जूट सच बोनकी मेरे और ममा की भी श्वाइट करवाना चाहते थे ना अधिका मैं इतनी भी बेबबूप नहीं, सब समझे मैं मेरी मॉम से बहुत प्यार करते हैं और उसे कहीं ज़्यादा आपको घेट करते हैं अधिका मैं नमस्ति, मैं सूरज राठी हूँ सर, इसलिए 20 साल से मैं प्राठी मिस्टान बंढार के नाम से अपनी दुकान चला रहा हूँ लेकिन अब अब मैं अपना खुद का एक होटल खोलना चाहता हूँ और यह है मेरी फाइल और इसमें है मेरे लोन्स न सम्मंदित सारे जरूरी कागजात यह दिख लेशी अच्छा तो आप फलवाई और अब अपना खुदिल खोलने के बारे में सोच रहे है आप अपने प्रोफेशन से कुछ अलग हटके करने की सोच रहे है Mr.Nathir कोई एक कारन बताईए जो हमारा बैंक आपको लोन दे ना आपके पास इस बिजनस का अनुभव है और ना ही कोई ज्यादा फिनेंशल सपोर्ट सही कापने मेरे पास ना तो अनुभव है और ना ही पैसे लिकि मेरे पास मेरे पास मेरा सपना है और उस सपने से जुड़ा आटूट विश्वास जो कि मुझे लगता है कि वोई भी नहा काम शुरू करने से पहले बहुत जरूरी है एक आपको आटूट विश्वास है और दूसरा आपको सपना सपने पर पूरा विश्वास है हम इसमें इड्वेस्ट करने के तैयार है कंगार्चुलेशन थैंक्यों क्या बात है सुराजी आप तो पक्के बिसनस्में बंगे प्रैक्टिस सेशन में इतना कॉंफिडेंस असमी मैनेजर के सामने बात करेंगे ला तो आप चाही जाएंगा देखेगा आपका सपना उसके दिल तक जरूर पहुचेगा अच्छा चोलो मैं निकलता हूँ 15 मिट पजे है भाइसा एक छोड़ी से परशानी आ गई है वो देवपुरा जी है ना बहुत गुस्से में भाइसा उनके घर जो हमने मिठाईयां भिजवाई थी गर्मी की बज़े से सब खराब हो गई भाइसा ऐसा उनेन हंगामा मचा दिया आप जल्दी चलिए अहां इकल मैं आता हूँ जी भाइसा मैंजा आपिया सुरजीब अब 15 मिनिट बचे हैं यह मीठें के लिए देरना हो जाए यह नि मैं आप आप आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेक स्टाप्लस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टाप्लस यूटूब पेज को